प्रश्न बाईस, निम्नलिखित में कौन सी संख्या आठ से पूर्णतः विभाजित है? प्रश्न बाईस का ऑप्शन ए में क्या दिया है? आठ हजार आठ सौ बहत्तर, आठ हजार आठ सौ बहत्तर। तो आठ से विभाज्यता का नियम क्या है? तो अंतिम तीन अंक देखना है इसमें। देखिए अंतिम तीन अंक यानी इकाई, दहाई, सैकड़ा पे जो अंक है उसको देखना है। तो आठ सौ बहत्तर अगर आठ से कट जाएगा यानी आठ से विभाजित हो जाएगा तो आठ हज़ार आठ सौ बहत्तर भी आठ से विभाजित हो जाएगा। ठीक है, तो किसी भी संख्या का अंतिम तीन अंक देखना है। तो देखिए आठ सौ बहत्तर आठ से कट जाता है, आठ गुना एक आठ, आठ नौ बहत्तर। ठीक है, यानी एक सौ नौ बार में कट जाएगा आठ सौ बहत्तर। इसका मतलब हुआ कि आठ हज़ार आठ सौ बहत्तर भी आठ से कट जाएगा। तो इसका उत्तर हो गया ऑप्शन ए। तो देखिए पहला ही ऑप्शन इसका सही उत्तर होगा ए। प्रश्न तेईस अब हल करेंगे। निम्नांकित में तीन से विभाजित होने वाली चार अंकों की सबसे छोटी संख्या कौन सी है? तो यहाँ पे प्रश्न तेईस में ऑप्शन ए क्या दिया है? एक हजार दो सौ चौदह। दूसरा ऑप्शन है पाँच हजार दो, ऑप्शन सी है तीन हजार एक सौ बहत्तर और ऑप्शन डी है चार हजार तीन सौ चौदह। तो तीन से विभाज्यता का नियम क्या है? अगर किसी संख्या का उसके अंकों का योगफल, उसके सभी अंकों का योगफल तीन से विभाजित हो जाता है तो वह संख्या क्या होगा? तीन से विभाज्य होगा। तो देखिए अंकों को जोड़ करके देखेंगे यहाँ पे, तो दो एक तीन, तीन एक चार, चार चार आठ, आठ तीन से नहीं कटता है, इसका मतलब ये संख्या भी तीन से नहीं कटेगा। इसमें देख लीजिए, इसके सभी अंकों को जोड़ करके देखेंगे, पाँच दो कितना होता है? सात, सात तीन से नहीं कटता है तो पाँच हज़ार दो भी तीन से नहीं कटेगा। इसके अंकों को जोड़ करके देखते हैं, तीन एक चार, सात चार ग्यारह, ग्यारह दो तेरह, तेरह तीन से नहीं कटता है, इसका मतलब हुआ कि तीन हज़ार एक सौ बहत्तर तीन से नहीं कटेगा। अब इसके सभी अंकों को जोड़ करके देखते हैं, चार तीन सात, सात एक आठ, आठ चार बारह, बारह तीन से कट जाता है, तो इसका मतलब क्या हुआ कि चार हज़ार तीन सौ चौदह तीन से कट जाएगा। तो क्या पूछ रहा था यहाँ पे कि तीन से विभाजित होने वाली चार अंकों की सबसे छोटी संख्या कौन सी है, तो इसका उत्तर होगा चार हज़ार तीन सौ चौदह।
प्रश्न चौबीस, पाँच से विभाजित होने वाली निम्नलिखित में कौन सी संख्या है? तो प्रश्न चौबीस का ऑप्शन ए में क्या है? एक हज़ार दो सौ पैंतीस, एक हज़ार दो सौ पैंतीस। तो पाँच से विभाज्यता का नियम क्या कहता है? इकाई अंक देखना है। देखिए किसी भी संख्या का इकाई अंक, तो इकाई अंक पे या तो पाँच होना चाहिए या शून्य। इकाई अंक पे अगर पाँच है या शून्य है तो वह संख्या पाँच से विभाजित हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे क्या है, इकाई अंक में पाँच है, इसका मतलब हुआ कि एक हज़ार दो सौ पैंतीस पाँच से विभाज्य होगा। तो इसका उत्तर होगा ऑप्शन ए। प्रश्न पच्चीस, नीचे की किस संख्या में तीन से भाग देने पर शेष एक बचेगा? तो प्रश्न पच्चीस का ऑप्शन ए क्या है? दस हजार दो सौ ग्यारह, दस हजार दो सौ ग्यारह। तो तीन से विभाज्यता का नियम क्या कहता है? सभी अंकों को जोड़ेंगे, ठीक है, तो दो एक तीन, तीन एक चार, चार एक पाँच, पाँच देखिए तीन से नहीं कटता है। अगर हम इसको तीन से भाग देंगे तो दो शेषफल बचेगा, क्योंकि तीन में दो जोड़ने पे पाँच आता है, ठीक है, तो एक शेषफल आना चाहिए। क्या कह रहा है कि शेष एक बचे, किस संख्या में तीन से भाग देने पर शेष एक बचेगा? तो इसको जोड़ने पे क्या आ रहा है, सभी अंकों को पाँच आ रहा है। अगर इसको हम भाग भी देंगे तो दो शेषफल बचेगा, क्योंकि तीन में दो जोड़ने पे क्या आता है, पाँच। ऑप्शन बी देख लेते हैं। ऑप्शन बी क्या है, एक हज़ार एक सौ ग्यारह। इसमें देखिए सभी अंकों को जोड़ने पे कितना आ रहा है, एक दो तीन चार, चार आ रहा है। तो इसको अगर भाग देंगे तो एक शेषफल बचेगा, क्योंकि तीन में एक जोड़ने पे चार आता है, ठीक है, तो एक शेषफल बच रहा है इसमें, यानी ऑप्शन बी इसका सही उत्तर होगा। तो एक हज़ार एक सौ ग्यारह में अगर हम तीन से भाग दें तो शेष एक बचेगा। कैसे पता हुआ? तो इसके अंकों को जोड़ने पे देखिए एक दो तीन चार, चार आ रहा है, तो तीन में एक जोड़ने पे चार आता है, इसका मतलब हुआ कि एक शेषफल बचेगा। तो तीन से विभाज्यता का नियम क्या कहता है कि किसी संख्या का उसके अंकों का योगफल अगर तीन से विभाज्य है तो वह संख्या भी तीन से विभाज्य होगा। तो यहाँ पे देखिए चार आ रहा है इसके अंकों का योगफल, तो इसका मतलब हुआ कि एक शेषफल बचेगा।
प्रश्न छब्बीस, निम्नलिखित में कौन सी संख्या परिमेय है? तो प्रश्न छब्बीस में ऑप्शन ए क्या है? रूट चार बटा तीन है। ऑप्शन बी है दस बटा रूट पाँच, ऑप्शन सी है छः बटा रूट नौ और ऑप्शन डी क्या है? नौ बटा रूट सोलह। देखिए नौ बटा रूट सोलह को हम क्या लिख सकते हैं? नौ बटा चार लिख सकते हैं, क्योंकि सोलह का वर्गमूल क्या होता है? चार। और रूट छः बटा नौ को हम लिख सकते हैं रूट छः बटा तीन, नौ का वर्गमूल क्या होता है? तीन। ठीक है, इस तरह हम लिख सकते हैं रूट छः बटा नौ को हम लिख सकते हैं रूट छः बटा तीन और नौ बटा रूट सोलह को हम लिख सकते हैं नौ बटा चार। तो देखिए इसमें नौ बटा चार, इसमें कोई रूट नहीं है, ना ऊपर रूट है ना नीचे रूट है, तो ये क्या हो गया? परिमेय संख्या। परिमेय संख्या में बस हर शून्य नहीं होना चाहिए, अगर हर शून्य हो गया तो वह परिमेय संख्या नहीं होगा। तो नौ बटा चार क्या हो गया? परिमेय संख्या, यानी इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी नौ बटा रूट सोलह। नौ बटा रूट सोलह क्या है? परिमेय संख्या है, क्योंकि रूट सोलह का वर्गमूल क्या होता है? वर्गमूल होता है रूट, यानी सोलह का वर्गमूल होता है चार। तो नौ बटा रूट सोलह को हम लिख सकते हैं नौ बटा चार।